आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे from the chapter ISWARAN the storyteller. यह हमारा क्वेश्चन पूछा गया है, how does he narrate the story of the tusker, does it appear to be plausible? तो बोला गया है कि जो ISWARAN एक स्टोरी बताता है हाथी के बारे में जिसके बहुत ही बड़े-बड़े दांत होते हैं हाथी के, तो यहाँ पे बोला गया कि क्या हम ये स्टोरी बिलीवेबल लगती है या नहीं। तो हमारा आंसर है कि उन्होंने स्टार्ट कैसे करी थी अपनी story. He started the story of the elephant by giving a prologue in which he called the elephant huge well fed beasts. तो उन्होंने किस तरह से डिस्क्राइब किया था कि उनके जो स्टोरी के अंदर एलिफेंट्स हैं, जो हाथी है, वो किस तरह के, अ, किस तरह से उन्होंने उनको डिस्क्राइब किया था। उन्होंने कहा था कि वो ह्यूज वेल फेड बीस्ट्स हैं, मतलब बहुत ही बड़े-बड़े फेड बीस्ट्स, मतलब जिन्होंने अच्छे से खाना खाया हो उस तरह के बहुत ही बड़े-बड़े बीस्ट्स थे। He said that after escaping from the timber yard, the elephant started roaming about, stamped on bushes and tore up wild creepers. कि जैसे ही वो टिम्बर यार्ड से भागा हाथी तो वो यहाँ वहाँ घूमने लगा और जितने भी बुशेस थे और क्रीप, वाइल्ड क्रीपर्स थे, मतलब पेड़ पौधे थे, सबके ऊपर वो स्टैम्प करने लगा, मतलब अपने पैर उस पर मारने लगा। It then came to the main road of the town and smashed all the stalls selling fruits, mud pots, clothes. और उसके बाद वो टाउन में आता है, वहाँ पे जितने भी स्टॉल्स थे जहाँ पे फ्रूट्स बिक रहे थे, मड पॉट्स बिक रहे थे, मतलब फल, मटके और कपड़े बट रहे थे, जहाँ पे बेचे जा रहे थे, वहाँ पे जो स्टॉल्स थे उनको सबने को उसने गिरा दिया। It then entered a school ground where the children were playing. और फिर वो एक प्ले ग्राउंड में चला गया, जहाँ पे स्कूल के प्ले ग्राउंड में चला गया जहाँ पे बच्चे खेल रहे थे। वहाँ पे उसने जो फुटबॉल का गोल पोस्ट होता है उसको कम्प्लीटली उखाड़ दिया और वॉलीबॉल नेट को भी फाड़ दिया और फ्लैटन कर दिया उसके ड्रम को, केप्ट फॉर वाटर। वहाँ पे पानी के लिए एक ड्रम रखा हुआ था, उसको कम्प्लीटली दबा दिया और उसके वहाँ पे जो श्रब्स थे आजू बाजू जो भी ग्राउंड में, उन सबको ख़राब कर दिया, अपरूट कर दिया। The teachers and the students were so afraid that they climbed up to the terrace. कि जो भी बच्चे थे वहाँ पे और जो टीचर्स थे सब इतने डर गए कि वो सबके सब छत पे चले गए स्कूल की। According to ISWARAN, he was studying in the junior class at that time. और जो ये स्टोरी है वो कब की बता रही है कि जब वो जूनियर स्कूल में थे, जूनियर क्लासेस में थे, जब वो बहुत छोटे थे। He grabbed a cane from the hands of one of the teachers and ran into the open. तो उन्होंने एक टीचर के हाथ से एक डंडा लिया और वो ग्राउंड में जाके एलिफेंट के सामने भाग गए। The elephant continuously grunted and stamped its feet. और जो एलिफेंट है वो तब भी आवाज़ें निकाल रहा था और फिर अपने फीट को स्टैम्प कर रहा था, तो वो बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ लग रहा था। हाउएवर वो बहुत स्लोली मूव कर रहा था जो एलिफेंट है। When the elephant was ready to rush towards him, he moved forward and whacked its third toenail. और जैसे ही एलिफेंट उसके करीब आया तो उन्होंने बहुत तेज़ से उनके तीसरे टोनेल पे बहुत तेज़ से मारा उस केन से।
तो वो बहुत ही ज़्यादा स्टंट लगा उसको, जैसे बहुत ज़्यादा दर्द हुआ हो, और वो वहीं गिर गया। तो ये जो स्टोरी है does not appear to be plausible, क्योंकि हम नहीं मान सकते स्टोरी को, क्योंकि वो छोटे बच्चे थे और सामने एक बहुत बड़ा हाथी था, तो उन्होंने अकेले हाथी को कैसे मार गिराया, राइट। सो इस वजह से हमारा आंसर क्या होगा कि ये जो स्टोरी उन्होंने सुनाई थी वो बिल्कुल प्लॉजिबल नहीं थी। So this is the answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।